सौगत है आपका बीन्यूज नेशन में मैं हूँ शकील बागमारे आज हम दिखाएंगे गांधी चोक सरकल की ट्राफिक और लोगों की समझा पर एक विशेश रिपोर्ट गांधी चोक सरकल में ट्राफिक कंट्रो करने के चक्कर में लोगों को और ब्रीज के उपर से गुजरने पर मजबूर किया जा रहा है देखिए आज हम दर बागमारे झाल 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 इस और ब्रीज के दाखिले पे ही एक हाई ओल्टेज इलेक्रिक वायर लटकता दिकाई दे रहा है जिससे लोगों की जान जाने का भी खत्रा है मगर इंतिजामिया की नजर इस वायर पर नहीं पड़ रही है जबके इस और ब्रीज के ऊपर कमजोर और उमरदराज लोगों का चड़ना नामुम्किन सा है और इस ब्रीज को एक प्राविट कमपनी के मालिक रड़ी ने बनाया है जिसे 10 साल लीस पर दिया गया है जिसका और 3 साल का वक्त बाकी है इस ब्रीज को कमर्शल परपोस से बनाया गया है ताके इस ब्रीज से अर्वेटेजमेंट से मुनाफा मिले इस टेंडर से तालुक रखने वालों को तो फैदा हो रहा है मगर आम जनता तकलिफ का शिकार हो रही है और जनता का कहना है अगर इस ब्रीज के बदले इंतजामिया अंदर पास रास्ता बना के दे तो ट्राफिक स्रक्षा और लोगों को परेशानियों से बचाया जा सकता है मंज काल आटू बढ़ता हो रही है ननी तराज अगर नांते यंग तरगी नायत मंधिन यहा है ननी एरूत आगेल्र अधर मेलें तो यथ्रमाल ननी एरूत आगेल्दा एदरेल इले ना मुदुकरी तदकरी बाला तंद्रे अब बिटत्थ रिए इले सीधा होग बिटती दरू म्याले यडियो कादर दम्मा येनर इद्ध मुदुकरो म्यालों पुट्नांग अगुत चांसा आँग आगुदा आट अटक आगत इर्था दा इंग इसाद नडवे एक्दम्म तटलक कुल्ला इरंग आगबक्री इसाद नूटे अटा दिडिटी इसाद वाहनक्कु तोंद्रे यहला जंडर तोंद्रे इक वम्मीनमले गाडी सन उडू वरिता र दोडू वरितार मुदुकर तदकर तर वम् गांटल वानगल कातू कैकाल सोत बंदू अधेला आगला ता तरासी नियन मड़ दूरी ट्राफिक श्रक्षा के चक्कर में गांधी सरकल को बंद किया गया है जहां से कोई भी वहान गांधी सरकल से रौंड नहीं मार सकती आखिर ऐसी क्या वज़े है जो गांधी सरकल को बंद किया गया है जब हमारे रिपोर्टर खुर्शीद आलम ने ट्राफिक के संबंदित अधिकारियों से पूचा तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया इस सरकल को बंद करके ट्राफिक कंट्रोल नहीं किया जा रहा है बलके लोगों को और ज्यादा परेशान किया जा रहा है पहले वहान को बंद करके परेशान किया गया अब जनता का भी रास्ता बंद करके परेशान किया जा रहा है जो लोग इस ब्रीज पर से नहीं गुजर सकते वो लोग रास्ता पार करने के लिए जहां रास्ता दिके वहां से गुजर रहे हैं जिससे रोड पर गुजरने वाले वहानों से बच्टे बचाते रास्ता पार कर रहे हैं एक तरफ लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है तो दूसरी तरफ वहान चालक बीच रास्ते से लोगों के गुजरने से परिशान है परिश्ट होता है और यह में पेसेंट रहे हैं तो बहुत अगलीप होती सबकों यह खुला करना चाहिए अब मैं बेल्डे से आल नगा हूँ इदर मजे बस्ट्यान जाने कर रहा है और शिवाज सरकल जाना रहा है तो बहुत रौंड पड़के जाना पड़ता है अब यह गेट के बारे में क्या है इतना रौंड माना पड़ रहा हम ना यह गेट काड़े कर बोले तो मना बहुत होता है आरीकी शहर बिजापूर जो आज हम यहां पर जो है गांधी चोक में खेरे हुए हैं महात्मा गांधी का मुझसमा है और यह एक बहुत बड़ा सरकल है जो बिजापूर के बीचों बीच जो हाट आफ सिटी कहा जाता है तो हमने जो है तमाम सरकलों का दोरा किया और पर खास कर जो है बसवेशोर सरकल है और इसके अलावा शिवाजी सरकल है टिपो सुल्तान सरकल है यहां पर जो है ट्राफिक के लिए सरकल को खोल दिया गया है लेकिन पता नहीं शहर बिजापूर का जो में सरकल कहा जाता है गांधी चोक सरकल यहां पर जो है चार रास्ते जो यहाँ पर मिलते हैं आप मेरे देनी तरफ देखेंगे तो यह रास्ता जो आपको नजर आ रहा है सिद्धेशोर मंदीर से होता हुआ सीधा गांधी चोक के सरकल को आता है और यह वनवे है और आप इदर मेरे सामने की तरफ देखेंगे बसवेशोर रोड और स्टेशन से यह रास्ता जो है सीधा गांधी चोक को आता है पीछे की तरफ जो देखेंगे यह रास्ता जो है सीधा शुवाजी सरकल से आकर यहां मिलता है और मेरे बाई तरफ अगर आप देखेंगे तो ये रास्ता जो है सीधा केसी मार्किट से होता हुआ सर्कल में आकर मिलता है और यहाँ पर हमें सबसे बड़ी समश्या जो लोगों की परेशानी का मर्कज बना हुआ है वो ये है कि गांधी चोक सरकल को जो है डिवाइडर से बंद कर दिया गया है आप देख सकते हैं यहाँ पर गांधी चोक सरकल जो है इसे जो है ट्राफिक जो है पूरा यूटन नहीं लेख सकती क्योंकि यहाँ पर जो है डिवाइडर से बंद कर दिया गया है जो भी वान जाते हैं, बाइक हो, एंबुलेंस हो, या टूविलर हो, कार हो, बस हो, जो भी जाते हैं, अगर वो यहां से जाकर सीधा टर्न होकर जो है, बस्वेशो सरकल से उन्हें, फिर गांधी चोक को आना पड़ता है, यानि यह मसला जो है, डिवाडर का मसला बना हुआ ह मने मालुम कि यह डिवाडर लगा कर गांधी चोक सरकल को यूटर लेने से क्यों बन कर दिया गया है, लोग परिशान हैं, और यहां पर जो बाइक सवार है, कार विलर जो भी वान सवार है, वो परिशान है, उन्हें दिक्कत आती है, अंबुलेंस का गुजरना भी यहां प यहां पर जाना है, तो यह ना मुंकिन है, अंबुलेंस को सीधा यहां गांधी चोक का अगर बसवेश और सरकल से यूटर्न होकर जो है, उसे सिवाजी सरकल या डिस्टिक ऑस्पिटल की तरफ जाना पड़ता है, तो यह अगर केसी मार्किट से भी लोग आ रहे हैं, तो उ पूरा जो है, बसवेश और सरकल की तरफ होते वे, पूरा वो जो है, इधर सिद्धेश और रास्ते की तरफ जाएंगे, बड़े बड़े शहरों में जब आप देखेंगे, तो यह सरकल, पूरे क्यार सरकल मैसूर है, और रानी चनम्मा सरकल हुबली है, धारवाड है, बैल आवान चालकों को आती भी हैं, और इसकी खुबसूरती में भी, जो इस सरकल की खुबसूरती में भी कमी नजर आती है, तो कैमरा मन परशांद के साथ, मैं खुर्शिद आलम, बी निउस नेशन, बिजापूर. क्या इस सरकल को जो कैद किया गया है जनता की परिशानियों को देखते हुए क्या इस गानी सरकल को आजाद भी किया जाएगा